हेलो एवरीवन, आज हम आंवले के मुरब्बा बनाएंगे। आंवले के मुरब्बा बनाने के लिए हमें ध्यान रखना होगा कि ये बड़े आकार के और हल्के से पके हुए हो। आप देख सकते हैं कि आंवले में थोड़ा सा ब्राउन कलर आ गया है, एकदम आंवला बिल्कुल ग्रीन नहीं है। इसका कसैलापन थोड़ा कम होता है, इसका मुरब्बा ज़्यादा अच्छा लगता है। हमने 700 ग्राम आंवला लिया है, जिसे हमने पहले ही वॉश कर लिया है। तो सबसे पहले हम आंवले को पिक कर लेंगे। जब हम इसमें छेद करेंगे तो चाशनी जो है वो अंदर तक जाती है। तो आप कोशिश करें कि जब आप पिक कर रहे हैं तो अंदर तक करें। आंवले में आयरन और विटामिन सी बहुत ही अधिक मात्रा में पाए जाते हैं, जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही आवश्यक है। आंवले के मुरब्बा गर्मियों के दिन में एक रोज़ाना खा लिया जाए तो सारे दिन की गर्मियों को सहन करने का ताकत देता है। आंवले को पिक करना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन थोड़ा सा मेहनत के बाद एक अच्छा मुरब्बा आपको खाने को मिलेगा। हमने आंवले को गोद लिया है, या आप देख सकते हैं। तो सेम प्रोसेस बाकी भी आंवले में हम छेद कर लेंगे। यहाँ पर हमने सारे आंवले को पिक कर लिया है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पर। आंवले के जूस इतने सारे निकले हुए हैं पिक करते समय, इसे आप फेंके ना, शहद मिलाकर या ऐसे भी आप पी सकते हैं। हमने एक लीटर पहले से ही पानी बॉईल करने के लिए रख दिया है। पानी में उबाल आने दें। हमें आंवले को उबालना नहीं है, बस उबले हुए पानी में इसे डाल दें। पानी में अच्छे से उबाल आ गया है। अब हम आंवला डाल देंगे। और इसके बाद गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे। गैस बंद करने के बाद अब हम इसमें फिटकरी डाल देंगे। फिटकरी से जो आंवले में कसैलापन होता है वो कम हो जाता है। आंवले को हल्के हाथों से थोड़े से चला देंगे फॉर्क के हेल्प से। अब हम इसको ढक देंगे। एक घंटे के लिए ढके हुए ही इसे छोड़ देंगे। एक घंटे के बाद जब हम देखेंगे तो आंवला थोड़ा सा सॉफ्ट हो चुका होगा। तो सबसे पहले इसका पानी हटा देंगे। एक प्लेट में हमने आंवले को ट्रांसफ़र कर दिया है। अब हम आधे घंटे के लिए इसे धूप में सुखा देंगे। आधे घंटे के बाद आंवला जो है वो ऐसा दिखने में हो जाएगा।
हमने यहाँ 700 आंवले के लिए 700 ग्राम चीनी ली है।
यहाँ पर हमने पानी का उपयोग नहीं किया है।
चीनी और आंवले को ऐसे ही मिक्स करके दो घंटे के लिए हम छोड़ देंगे। अगर आप आंवले का मुरब्बा तुरंत बनाना चाह रहे हैं, दो घंटा इसे नहीं छोड़ना चाह रहे हैं, तो आप यहाँ हाफ कप पानी का उपयोग ज़रूर करें। आंवले में चीनी थोड़ा सा मेल्ट हो चुका है। अब हम गैस के फ्लेम को ऑन करके इसे चारों तरफ से मिक्स कर लेंगे।
चीनी जो है गर्माहट से मेल्ट होना स्टार्ट हो गया है। तो आप इसे मिक्स नहीं करेंगे तो चीनी जो है वो नीचे चिपक जाएगी। तो आप इसे मिलाते रहें।
इस पर एक ढक्कन लगा देंगे और इसे पकने देंगे। बीच-बीच में चेक करते रहना है हमें।
यहाँ पर चीनी जो है वो मेल्ट होना स्टार्ट हो चुका है।
बीच-बीच में हमें आंवले को ऐसे मिक्स करते रहना है।
तो यहाँ पर पंद्रह मिनट हो चुका है। हमने गैस के फ्लेम को बिल्कुल ही लो रखा है। आंवले को हमने बीच-बीच में ऐसे चलाते रहना है।
अब हम इसमें दो इलायची क्रश करके डाल देंगे। एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, एक चौथाई चम्मच सौंफ। इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है।
लेकिन आपको पसंद ना हो तो आप इसे स्किप कर सकते हैं।
चीनी जो है वो थोड़ा थिक होना स्टार्ट हो गया है। आंवला जो है वो सॉफ्ट होना शुरू हो गया है। लेकिन जब तक इसका कलर गुलाब जामुन जैसे अच्छे से दिखने लगे तब तक हम इसे पकाएंगे। तो कुछ देर बाद इसे चेक कर लेंगे कि यह पका है कि नहीं। एक आंवले को निकालेंगे और इसे चेक कर लेंगे चाशनी अंदर तक गई है कि नहीं। तो यह देखिए आंवला बहुत सॉफ्ट हो चुका है। तो अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे। तो यहाँ पर हमारा आंवले का मुरब्बा बन करके तैयार है। अब हम इसको कवर कर देंगे ताकि यह ठंडा हो जाए। आप ऐसे प्लेट से ना ढाकें ताकि स्टीम बने, नहीं तो वह जो पानी है वह मुरब्बे में जाएगा, फिर यह आपका मुरब्बा ज़्यादा दिन तक नहीं टिकेगा। तो आप चाहें तो इसे खुला छोड़ दें या सेफ्टी के लिए जालीदार प्लेट या कपड़े से कवर कर दें। तो यहाँ पे दो घंटे के लिए आंवले को हम ठंडा होने के लिए छोड़ दे रहे हैं। तो दो घंटे के बाद मैं इसका टेक्सचर दिखाऊंगी कि ये कैसा बना हुआ है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा सुपर टेस्टी आंवला का मुरब्बा बन करके तैयार है। पानी का उपयोग हमने बिल्कुल नहीं किया है और चाशनी जो है वो बिल्कुल सही दिख रही है।
तो आप देख सकते हैं कि बिल्कुल हनी के जैसा दिख रहा है।
तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। आंवले के मुरब्बा बनाने के समय हमें ध्यान रखना है कि पीतल एल्युमिनियम, लोहा, ऐसा कोई भी हमें बर्तन में आंवले का मुरब्बा नहीं बनाना है। ऐसे बर्तनों में आंवले का मुरब्बा का टेस्ट सही नहीं होता है।
तो आंवले का सीज़न है, आप आंवले का मुरब्बा बनाइए, खाइए और अपना अनुभव मुझे शेयर ज़रूर कीजिए।